गाइस, काफी समय से कमेंट्स आ रहे थे कि विजय भाई कोई ऐसा मैजिक हमें सिखाइए जिसे करना काफी ज्यादा आसान हो और घर के सामान से उस मैजिक को हम कर पाएं और कोई उस मैजिक को पकड़ भी ना पाए। तो गाइस, आज के इस मैजिक वीडियो में मैं एक ऐसा मैजिक आपको सिखाने जा रहा हूं जिसे आप कर सकते हो सिर्फ एक पेपर यानी कागज की मदद से। और इस मैजिक को करने के लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए और कोई खास प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है इस मैजिक को करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले जल्दी से आपको ये मैजिक मैं करके दिखाता हूं और इसी वीडियो के एंड में ये मैजिक मैं आप लोगों को भी सिखाऊंगा। और मेक श्योर गाइस कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आपने वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप कर दिया तो आपकी मैजिक समझ में नहीं आएगा। तो चलिए जल्दी से पहले मैजिक को देख लेते हैं। तो गाइस, इस paper magic trick को करने के लिए मेरे पास एक सिंपल सा पेपर जिसे मैंने अपनी ही डायरी के अंदर से फाड़ा हुआ है। सिंपल सा पेपर है, ये दोनों साइड से मैं आपको दिखा सकता हूं, देख सकते हो सिंपल सा पेपर है। तो चलिए मैजिक स्टार्ट करते हैं। तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले इसे सेंटर से यहाँ पे फाड़ देता हूं। तो देख सकते हो इसके दो पीस हो चुके हैं और अब मैं इसे चार पीसेस में डिवाइड करने वाला हूं ऐसे फाड़ के। देख सकते हो पेपर को मैंने फाड़ दिया, आपकी आंखों के सामने सब कुछ हुआ है। मेरे पास और कुछ भी नहीं इस फटे हुए पेपर के अलावा। मैं आपको अपने हाथ चेक करा देता हूं, देख सकते हो मेरे हाथों में यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अब इन पेपर्स के जो पीसेस हैं इनको मैं कुछ इस तरीके से फोल्ड करके एक छोटी सी बॉल यहाँ पे बना लेता हूँ। ठीक है, सिंपल सी छोटी सी बॉल बना लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे इसके एक छोटी सी बॉल बना ली है और इस बॉल को मैं लाइटर की मदद से करने वाला हूं थोड़ा सा हीट यानी गर्म। और गर्म होते ही ये जो पेपर है जो मैंने फा, फाड़ा था पेपर और उसके जो पीस बनाए हैं वो आपस में जुड़ के एक पेपर बन जाएंगे, यानी जो पेपर है रिस्टोर होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं क्या करता हूँ, अपना लाइटर लेता हूँ और इसे, लाइटर इसमें नहीं है इस पॉकेट में, लाइटर है हमारे पास, ये रहा लेफ्ट पॉकेट में, भूल गया था मैं, सॉरी। ओके, तो अभी मैं करने वाला हूं इसको गर्म लाइटर से। ओके, तो बॉल यहां पे हो चुकी है गर्म, पेपर यानी गर्म हो चुके हैं और मैं अब आपको खोल के दिखाता हूं। एक्चुअली मैजिक वाले फूंक तो रह गई, इसके बिना तो मैजिक अधूरा था। ठीक है, ओके, अब इसे खोल के देखते हैं क्या हमारा जो पेपर था वो जुड़ा है या फिर नहीं। ओ my God guys, जैसा कि आप देख सकते हो कि हमारा पेपर जैसा था वैसा हो चुका है, यानी ये जुड़ चुका है। तो इस मैजिक को कैसे किया जाता है ये सब मैं आपको बताने वाला हूं, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो गाइस, इस मैजिक के पीछे का सीक्रेट है काफी सिंपल। इस मैजिक को करने के लिए आपको चाहिए दो पेपर, एक नहीं दो पेपर चाहिए। आपको करना क्या है कि सबसे पहले ये जो पेपर है एक, इसको आपको बॉल बना लेना है, छोटी सी बॉल बना के आपको इसे रखना है अपनी किसी एक पॉकेट के अंदर। तो मैंने इसे यहाँ पे अपनी राइट पॉकेट के अंदर एक बॉल बना के रखा हुआ था और दूसरी पॉकेट में आपको क्या करना है, एक लाइटर लेना है और इस लाइटर को अपनी लेफ्ट पॉकेट में रखनी है, यानी अपोजिट पॉकेट में जिसमें आपने पेपर रखा है उसके दूसरी वाली पॉकेट में आपको रखना है लाइटर। फिर आपको एक पेपर लेना है और इसे शो करना है ऑडियंस को कि देखिए मेरे पास एक सिंपल सा पेपर है। ठीक है, और इसे आप फाड़ दोगे कुछ ऐसे, और फाड़ने के बाद आपको क्या करना है, इसकी एक छोटी सी बॉल बना लेनी है जैसे मैंने बनाई थी। तो यहाँ पे मैंने पेपर्स की बॉल बना ली है, ठीक है। तो अब ऑडियंस को बताना है कि इसे मैं लाइटर से गर्म करके वापस से जोड़ने वाला हूं। तो लोग ये सोचेंगे यार ये गर्म करके लाइटर से कैसे जुड़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन ऐसा कैसे होगा अभी मैं आपको बताता हूं। तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले अपनी राइट वाली पॉकेट में अपना हाथ डालता हूं, जबकि मुझे पता है मैंने कहाँ रखा था, लेफ्ट वाली पॉकेट में लाइटर को रखा था और राइट वाली पॉकेट में मैंने रखा है पेपर को। तो मुझे वो पेपर चाहिए जो ठीक ठाक पेपर था जिसे मैंने नॉर्मली फोल्ड किया था, ठीक है। तो उसे मैं लेता हूं, कुछ इस तरीके से हाथ डालता हूं और एक्टिंग करता हूं कि नहीं इसमें नहीं है। तो मैं जैसे ही हाथ लाता हूं तो यहां पे मैंने इसको पाम किया हुआ होता है, ठीक है, जो जुड़ा हुआ पेपर, जो ठीक पेपर है वो मेरे हाथ में यहाँ पे पाम किया होता है। फिर मैं इसे इस हाथ में लेता हूं, इस हाथ से लाइटर लेने के लिए मैं क्या करता हूं, कुछ इस तरीके से नाटक करता हूं इसे इस हाथ में लेने का, लेकिन मैं क्या करता हूं ऐसे इस पेपर को डालता हूं और साथ में इस हाथ को खींच लेता हूं और ये वाला हाथ में ऐसे पेपर दिखा देता हूं कि जैसे मानो ये पेपर मैंने यहाँ पे लिया, लेकिन ऐसा नहीं था, ये वाला पेपर यहीं पे था और ये वाला मैंने ऐसे लेके इस पेपर को छुपा के फटे हुए पेपर को मैंने इस पॉकेट में डाला और साथ में उस पॉकेट से निकाला लाइटर को और लाइटर जला के मैंने एक्टिंग करी इसके ऊपर गर्म करने की इस बॉल को, ठीक है। और जिसे मैं खोल के दिखाता हूं तो जो पेपर है वो जुड़ जाता है।